हालो फ्रेंज निलीमा क्रिशन में आपका फिर से स्वागत है तो आज मैं आपको ये चक्री वाला डॉर्मेट के डिजाइन बनाना बताऊंगी इस डिजाइन को मैं आज आपको 32 फंदे से बनाना बताऊंगी अगर आप इसे पुराने चुननी है साड़ी से बनाएंगे क्योंकि देखिए बाद में इस तरह से फंदे बढ़ भी रहे और अगर आप इसे उन को डबल लेकर भी बनाएंगे तो ये डॉर्मेट के साइज का बनके तयार हो जाएगा देखिए जैसे मैं इसे बनाई हूं और आप इसे बताऊंगे तो इस डिजैन को सेखने के लिए प्लीज इस वीडियो को आण तक देखिएगा पसंद आयगा तो लाइक करिएगा और एक बहुत ट्राइक करिएगा जरूर इस डिजाइन को तो चलिए शुरू करते हैं देख लेते यह कैसे बना है तो इसे मैं आज आपको अगर कोई और तरीका आता हो तो आप उस तरीके से फंदे ले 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 मैं इस तरह से इसमें 32 फंदा ले लेती हूँ अब देखिए पहले लाइन में हम लोग से कलर लगाएंगे जैसे हम लोग दो कलर से बनाया है तो दो कलर इसमें लगाना पड़ेगा तो अभी हम लोग यहां कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे यहां से लेकिन दस फंदा हम लोगों को बिनना है तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छै साथ आठ नौ यह दस यह देखिए दस फंदा बिन लिये अब यहां से हम लोग 20 फंदा में यह ब्लू कलर लगाएंगे यह देखिए तो यहां से 20 फंदा में ब्लू कलर लगा लेते हैं एक दो तेन चार पाँच आठारा उनाइस ये बीस ये देखें बीस फंदों में ब्लू कलर लगा लिए ये जो दो फंदा इसे बिना पुने छोड़ देंगे इसे धागा पलड़ देंगे ये देखें इस साइड से जहां पर जो जैसा कलर है उसे यहां तक बीन लेंगे अब यहां पर यह वाला धागा इसे पीछे कर देंगे और यह गीया वाला धागा सामने ले आएंगे इसके बाद बाकियों को बीनेंगे सीधा साइड है सीधा साइड में जब बीनेंगे तब यह से बेकसाइड ले जा के दोनों धागा को एक बार लपेट करके फिर बीनेंगे इस तरह συसीन साइड में इसका फिनिससिंग बहुत अच्छा आएगा इस तरह से घीया वाले सारे फंदे बीनलेते हैं यह देखिए फ्रेंस बिनते वे आ गए इसके उपरी साइड में अब यहां से देखिए अब हम लोग यहां पे फंदे बढ़ाना शुरू करेंगे तो यह देखिए इस तरह से काटे पे लपेटते हुए एक फंदा यहां पे बढ़ा लेंगे अब यहां हम लोग यहां में दस फंदे रखे थे तो दस फंदे ही रहने देंगे देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो यह दस एक जो यह रह गया इसे हम लोग यहां पे ब्लू कलर से बदल देंगे इस तरह से अब यहां से बाकियों को ब्लू कलर से बिनते वे जाएंगे और यहां से ब्लू में से दो फंदे बिना बुने छोड़ेंगे तो यहां तक बिन लेते हैं कि यह देखिए फ्रेंस आगे बिनते वे यह दो फंदा छोड़ देते हैं इस साइड से वापिस बिनते वे यहां तक कर लेंगे यह देखिए फ्रेंस बिनते वे आगे इसके उपरी साइड में इस तरह से एक बार और देख लिजे फिर से यहां पर एक फंदा इस तरह से काटे पिला पेटते वे बढ़ा लेंगे और यहां से दस फंदा बिनेंगे 13 4 5 6 7 8 9 10 यह जो एक रह जाएगा इसे ब्लू कलर से बिनेंगे इस तरह से फिर से बाकियों को ब्लू कलर से बिनते जाएंगे और एक तरप से यहां से दो फंदा छोड़ेंगे यहां तक बिनना है ऐसे ही फ्रेंस देखिए जैसे भी हम यहां पे सामने में दो फंदे और इदर से दो 2 फंदा छोड़ते हivasे से 20ब और छोड़ना है कुल मिला कर यहां पे दास बढ़ाने है हैं उसके आगे आङे आपको बताते हैं अ यह देखिए भी नत भी दस फंदा बढ़ा लिए यह देखिए यह यहां से गिनिंएगा पंष्टण छे साथ आठ नो दस यह देखिए इस तरह से दस फंदा बढ़ा लिए इधर से ब्लू में से बीस फंदा और अगर शुरुआत से लेंगे तो बाइस फंदों तब यह छोड़ दिये हैं अब देखिए फ्रेंस यह जो दस फंद हम लोग बढ़ाएं हैं उन्हें अभी यहां प तीन चार पांच छे साथ आठ यह देखिए नौ और इस से यह लाश्ट वहला दस यह देखिए यह दस फंदा घटा लिए अब यहां से दस फंदा बिनेंगे तो इसे गिनते वे बिनेंगे एक और साथ में ब्लू वाला धागा है इसे भी लपेटते वे ले जाएंगे दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह देखिए दस यह दस फंदा तक ब्लू लपेटते वे ले जाएंगे बाकी को घिया कलर से ही बिनेंगे लेकिन यहां तक यह दागा हम लोगों को ले जाना होगा क्योंकि देखिए ऐसा करेंगे तो हम लोगों का यह दॉल्मेट बहुत ही फिनिसिंग के साथ बनेगा देखिए इसी तरह से अब इस लाइन में सबको घिया कलर से बिनते वे एक दम अंत तक के सारे फंदे बिन लेंगे अ कि यह देखिए फ्रेंज बिनते वे एक दम अंत में आ गए सारा ही फंदा इस लाइन में बिन लेंगे सीधी साइड से वापिस बिनते वे यहां तक कर देंगे कि यह अगिशा को आगी इसके उपरी साइड में फिर से हमारे kate ये 32 फंदा हो गया जैसा पहले लाइन में लिये थे फिर से हम लोग इसमें color लगाएंगे पहले लाइन में कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे यहां से दस फनदे के बाद फिर से blue color लगाएं इसलिए हम लोग यहां पर इस तरह से दागे को लपेट करके ले लिए थे देखिए कि यह देखिए यहां तक के दो दो चार दो छे दो आठ एक नो और यह दस दस फंदे बाद फिर से यह ब्लू कुलर वाला दागा हम लोग लगा लेंगे यहां से 20 फंदों में यह देखिए फ्रेंस बिंते वेंत में आगे फिर से दो फंद यहां पर छोड़ देते इस दरगा पलड देते हैं इसके बाद फिर से जैसे इसमें दस फंदे बढ़ाएंगे ग्यारवे लाइन में से घटा देंगे और एक लाइन पूरा कंपलीट गिया कलर से बिनेंगे जैस कैसा लगा कमेंट में जरूर बताईएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में